हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Class 12 की POLITICAL SCIENCE का चैप्टर हमारा है फिफ्थ, समकालीन विश्व में सुरक्षा, यानी कि SECURITY वाला चैप्टर है। इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे यहाँ पे अकॉर्डिंग टू latest syllabus, ठीक है, 2023-24 का जो है उसके अकॉर्डिंग ही करने वाले हैं। एक बार आप syllabus देख लीजिए, आपकी फर्स्ट बुक में से ये चैप्टर आ रहे हैं आपके इस साल। और लास्ट ईयर के syllabus में देखिए क्या क्या टॉपिक थे। एक तो SECURITY पूछा हुआ था, फिर उसका मीनिंग एंड उसके टाइप्स के बारे में पूछा था, और टेररिज्म। ये तीन चार टॉपिक थे लास्ट ईयर। लेकिन इस साल एक दो टॉपिक आपके एक्स्ट्रा हैं जो कि आपको देखने हैं ध्यान से। इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है, देखिए यहाँ पे आप इंग्लिश में पढ़ सकते हैं, यहाँ पे हिंदी में पढ़ सकते हैं। वीडियो को पॉज करो और syllabus को एक बार पढ़ लो। मैं चलता हूँ सीधा आगे, आपको डिटेल में सारी चीज़ें समझाता हूँ, ठीक है। मेरा नाम सत्येंद्र प्रताप है। अगर आपको कुछ डाउट हो, कुछ पूछना हो, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे Eklavya study point के नाम से सर्च करके वहाँ पे मुझे मैसेज कर सकते हैं। आपको कंप्लीट नोट्स जो हैं वो हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। इसमें आपको एमसीक्यू क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, और आपको चैप्टर के notes eklavya study point dot com, ये जो हमारी वेबसाइट है, गूगल पे जाके सर्च कीजिए, यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। और ये जो वीडियो लेक्चर है इसकी पीडीएफ जो है ये मैं आपको telegram group में शेयर कर दूंगा, तो आप class twelfth E S P new group नाम से telegram group जो है इसको ज्वाइन कर लो, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहला टॉपिक हमारा यही आता है कि सुरक्षा का अर्थ क्या है, यानी सुरक्षा का क्या मतलब है। अब देखिए, सुरक्षा आप सभी जानते हैं कि सुरक्षा का मतलब होता है खतरे से आज़ादी, यानी कि अगर हम खतरों से आज़ाद हैं, हमें कोई खतरा नहीं है, तो ऐसे में हम क्या कह सकते हैं कि हम सुरक्षित हैं, ठीक है। ये तो बिल्कुल बेसिक सा अर्थ होता है। थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं सुरक्षा के बारे में। देखिए, मानव का जो अस्तित्व होता है ना, उसके मतलब मानव का जो अस्तित्व है, उसका जो जीवन है, वो हमेशा खतरे में रहता है। जब हम घर से निकलते हैं तो खतरा जो होता है हमारे सिर पे मंडराने लग जाता है। आपको ऐसा अगर लग रहा है कि अगर हम घर पे रहेंगे तो हम सुरक्षित हैं, तो ये भी आपकी एक तरह से भूल है। देखिए, हम हर जगह कहीं ना कहीं खतरों में रहते हैं। अगर हम घर से बाहर निकलते हैं तो हमारे साथ दुर्घटना हो सकती है, हो सकता है हमारा एक्सीडेंट हो जाए या अन्य कोई भी मतलब दुर्घटना हो सकती है। लेकिन अगर आप ये सोचें कि मैं घर से बाहर ही ना निकलूँ, घर में रहूँ तो मैं सेफ़ रहूँगा या रहूँगी, तो यहाँ पे भी एक आपकी भूल हो जाएगी, क्योंकि हादसे जो हैं वो आपके घर पे भी हो सकते हैं, घर पे भी आपकी जान को खतरा हो सकता है, ठीक है। चाहे आप, चाहे आपके घर में किचन में सिलेंडर है वो ख़तरनाक है, या घर में सबके बिजली होती है, बिजली से करंट होता है, ठीक है, कई बार लोगों को करंट लग जाता है या उनकी कोई लापरवाही, कुछ भी मतलब कारण हो सकता है। तो ऐसे में देखिए, ना तो हम घर में सुरक्षित हैं, ना ही हम बाहर सुरक्षित हैं। ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ पे हम ये कहें कि हम सुरक्षित हैं। खतरा हमें कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरह का रहता ही है। तो अब ऐसे में समस्या ये आ जाती है, क्या ऐसे में हम हर, हर छोटे से छोटे खतरे को भी खतरा मान लें? नहीं। अब देखिए एग्जांपल देता हूँ, जैसे किचन में चाकू होता है, चाकू से क्या करा जाता है, सब्जियाँ काटते हैं, फल काटते हैं, लेकिन उस चाकू से हमारा हाथ भी कट सकता है, उससे भी हमें खतरा हो सकता है, ठीक है। सिलेंडर घर में होता है, सिलेंडर जो गैस सिलेंडर होता है, आपको पत, आपको पता होगा कई बार गैस सिलेंडर की वजह से कुछ हादसे हो जाते हैं।
तो ऐसे में क्या हम उसको खतरनाक मान लें, सिलेंडर को रखना बंद कर दें, चाकू को रखना बंद कर दें? तो ऐसी बहुत सारी बातें हो जाती हैं जो आप हर चीज़ को अगर खतरा मान लोगे तो फिर वो हम जिएंगे कैसे, ठीक है। तो ऐसे में हमें किस चीज़ को खतरा मानना है और किस चीज़ को खतरा नहीं मानना, ये हमें पता होना चाहिए, ठीक है। तो ख-, अ, सुरक्षा का मतलब क्या था, खतरे से आज़ादी। अब खतरे जो होते हैं वो कई तरह के होते हैं, उन खतरों को समझते हैं, ठीक है। देखिए खतरे में मेन खतरा हम उसको मानेंगे जिससे हमारे केंद्रीय मूल्य प्रभावित हो, यानी कि जो व्यापक खतरे हों, जो कि बहुत गंभीर खतरे हों, ठीक है, जो बहुत ही ज़्यादा गंभीर खतरे हों, ऐसे खतरे जिन्हें रोकने के उपाय अगर ना किए जाएं तो उससे बहुत भयंकर नुकसान हो, तो इसको हम केंद्रीय मूल्य वाले खतरे मानेंगे और जिससे कि हमें नुकसान हो सकता है, ठीक है। तो ये आ, आ, आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे देखिए बेसिक सा क्या था, सुरक्षा का मतलब क्या होता है, खतरे से आज़ादी, ठीक है। आगे क्या हमने पढ़ा कि खतरा जो है हमें घर में भी होता है, घर के बाहर भी होता है, और हमें हर छोटे छोटे खतरे को खतरा नहीं मानना। किस चीज़ को खतरा मानना है, व्यापक, जो बहुत गंभीर चीज़ हो, जिसको अगर रोका ना जाए तो उससे बहुत भयंकर हानि हो जाए, तो इसी को हम खतरा मानेंगे, ठीक है। आगे देखते हैं सुरक्षा, बात करते हैं सुरक्षा की। तो देखिए सुरक्षा जो है इसकी दो धारणाएं हैं जो कि आपके सिलेबस में दे रखी है। एक तो है आपकी पारंपरिक धारणा, एक है आपकी अपारंपरिक, यानी कि इसको ट्रेडिशनल बोला जाता है, इसको नॉन ट्रेडिशनल बोला जाता है, ठीक है। तो जो पारंपरिक हमारी धारणा है, पारंपरिक जो हमारी अवधारणा है, इसके अंदर दो महत्वपूर्ण खतरे बताए गए हैं। एक तो बाहरी सुरक्षा से रिलेटेड, एक आंतरिक सुरक्षा, सुरक्षा से रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसी को डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले आपको ये बिल्कुल याद होना चाहिए कि सुरक्षा को हम दो प्रकार में बांट के देखेंगे। एक तो पारंपरिक सुरक्षा होता है, दूसरा अपारंपरिक। फिर पारंपरिक को भी दो पर, दो प्रकार में बांटेंगे, बाहरी सुरक्षा और आंतरिक सुरक्षा, ठीक है। तो चलिए आप समझते हैं बाहरी सुरक्षा को। तो बाहरी सुरक्षा को समझने से पहले मैं आपको बाहरी और आंतरिक इस इमेज के जरिए समझा दूंगा, ठीक है। यहीं पे आपको समझ में आ जाएगा। देखिए ये हमारा देश है भारत, और भारत देश में हम रहते हैं, और ये हमारे देश की सीमा रेखा है जो मैंने इस तरीके से हाईलाइट कर दिया है, ठीक है। हमारे देश से बाहर, अब बाहरी खतरे की बात अगर मैं करूं, ठीक है, बाहरी सुरक्षा की अगर मैं बात करूं, तो बाहरी सुरक्षा की जो धारणा है उसमें ये माना जाता है कि हमारे देश को बाहरी देशों से खतरा है, जैसे कि पड़ोसी देश से हो सकता है, जैसे कि पाकिस्तान से हो सकता है, या अफगानिस्तान से हो सकता है, या चाइना से हो सकता है, ठीक है, या, या किसी अन्य देश से हो सकता है खतरा। तो अगर हम किसी मतलब खतरे का स्रोत किसी बाहर के देश को मान रहे हैं तो ये बाहरी सुरक्षा से संबंधित है, ठीक है। बाहरी सुरक्षा को डिटेल में आपको समझाऊंगा, यहाँ पे बस आपको इतना समझाना था कि बाहरी सुरक्षा में खतरा जो होता है मेन वो बाहर वाले देश से माना जाता है। ये तो आपको बिल्कुल क्लियर हो गया है क्योंकि बाहरी बाहर से, ये आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं अंदरूनी यानी कि जो आंतरिक खतरे होते हैं, ठीक है। मैंने आपको यहाँ पे बताया था ना बाहरी सुरक्षा और आंतरिक, तो आंतरिक में क्या होगा, देश के अंदर। अब देखो जैसे देश में आपको पता है मणिपुर में अभी क्या हुआ था, ठीक है, कश्मीर में क्या हुआ था, या फिर अन्य स्टेट में क्या होता है, कई बार दंगे हो जाते हैं, लड़ाई झगड़े हो जाते हैं, ठीक है, मार काट हो जाती है। तो ये जो होते हैं ना, ये देश के अंदर हो रहे हैं, इसमें खतरा हमें किसी बाहर वाले देश से नहीं, इसमें हमें अपने देश के अंदर ही है, जो असामाजिक तत्व हैं उनसे हमें खतरा होता है, ठीक है। तो जहाँ पे अंदरूनी देश की बात आ जाए, यानी देश के सीमा रेखा की बात आ जाए, सीमा रेखा के अंदर की बात आ जाए, तो वो आ जाता है आंतरिक सुरक्षा के अंतर्गत। लेकिन जहाँ पे देश के सीमा रेखा के बाहर से हो, उसे बाहरी सुरक्षा के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। यहाँ से आपको क्लियर हो गया। अब चलते हैं, समझते हैं बाहरी सुरक्षा को। तो देखिए, बाहरी सुरक्षा के अंतर्गत सैन्य खतरे को ज़्यादा खतरनाक समझा जाता है। मेनली यही होगा, क्योंकि अगर हम बाहरी सुरक्षा में हमारा जो मेन खतरा किससे माना जाता है, किसी दूसरे देश से, दूसरे देश से खतरा है तो मेन सोर्स क्या हो जाएगा, सैन्य खतरा हो जाएगा। क्योंकि कोई दूसरा देश अगर हम पे मतलब आक्रमण करता है तो वो कैसे करेगा, अपनी सेना के जरिए ही करेगा। तो बाहरी सुरक्षा में ऐसा माना जाता है कि इसमें जो सैन्य खतरे होते हैं जो किसी दूसरे देश से होते हैं, ये ज़्यादा खतरनाक होते हैं, ठीक है। और खतरे का स्रोत इसमें कौन होता है, कोई दूसरा मुल्क, पड़ोसी मुल्क हो सकता है या कोई दूसरा दूर का देश हो सकता है, ठीक है, कोई भी हो सकता है। सैन्य हमले में सिर्फ सैनिक लोग नहीं मारे जाते। आप ये ना सोचें कि सैनिक हमला होता है तो उसमें केवल सेना ही मारी जाती है, उसमें आम जो सिविलियन होते हैं, जो नागरिक होते हैं, वो भी मारे जाते हैं, ठीक है। और जो सेना में जो सैनिक होते हैं वो भी कहीं ना कहीं देश के निवासी होते हैं, ठीक है, उनके माता पिता, उनका परिवार भी देश में ही रहता है। तो इस तरीके से देखा जाए तो जो बाहरी आक्रमण होते हैं उसमें सैनिक के साथ साथ आम नागरिक भी मारे जाते हैं, ठीक है। और सैन्य हमले से किसी देश पर हमले द्वारा वहाँ की सरकार का हौसला तोड़ा जाता है, यानी कोई बाहरी देश अगर आक्रमण कर रहा है, नुकसान पहुँचा रहा है, तो कहीं ना कहीं वो उस देश की सरकार के हौसले को तोड़ना चाह रहा है, इसलिए बाहरी सुरक्षा महत्वपूर्ण हो जाती है, ठीक है। और बाहरी सुरक्षा में हमें खतरा जो होता है वो हमेशा पड़ोसी मुल्क से हो सकता है या फिर दूर के मुल्क से हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ समझ में आई कि बाहरी सुरक्षा में मेन कंसर्न जो होता है वो क्या होता है, सैन्य खतरा होता है जो कि किसी दूसरे देश से होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, इसमें बाहर के देश के द्वारा नुकसान पहुंचाया जाता है, ऐसा पारंपरिक धारणा में माना जाता है। और थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। देखिए, हमें पता होता है कि पड़ोस का कौन सा देश ज़्यादा ताकतवर है। अगर आप देखोगे मैप में तो आपको पता है हमारे पड़ोसी देश कौन कौन से हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि जैसे पड़ोसी देशों में से कौन सा देश जो है ज़्यादा ताकतवर है हमसे, तो कौन सा देश हमको नुकसान पहुंचा सकता है, ठीक है। ये चीज़ हमें पहले से ही पता होती है और हमें ये भी क्लियर अंदाज़ा हो जाता है कि हमें खतरा जो है भविष्य में आने वाले समय में किस देश से हो सकता है, अपने पड़ोसी देशों में से कौन सा देश ऐसा है जिससे हमें खतरा हो सकता है, ठीक है। और किसी सरकार के पास युद्ध की स्थिति में केवल तीन ही ऑप्शन होते हैं। मान लीजिए युद्ध हो जाए तो ऐसे में सरकार के पास तीन ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन तो होता है सरेंडर करना, यानी कि भाई बिना युद्ध लड़े ही समर्पण कर दो, सरेंडर कर दो कि हम युद्ध नहीं लड़ना चाहते। एक तो ये ऑप्शन हो गया। सेकंड ऑप्शन ये होता है कि दूसरे पक्ष की बात को बिना युद्ध किए मान लेना, यानी कि सेकंड जो पक्ष है उसकी बात को सुनना।
और उसको समझना, उसके बाद उसको मान लेना, ठीक है, बिना युद्ध के, बिना किसी लड़ाई झगड़े के। एक ये होता है ऑप्शन। फिर एक ऑप्शन ये भी होता है, या तो खुद युद्ध हो जाने पर अपनी रक्षा करना और हमलावर को पराजित करना, ठीक है, इस लेवल पे हमला करना ताकि वो खुद ही डर जाए और अप, अपने आप ही पीछे हट जाए। तो ये तीन स्थिति होती है, तीन स्थिति आपको याद रखनी है। नेक्स्ट एक टॉपिक कई बार आपके पेपर में आ जाता है, कभी कभार ही पूछते हैं वैसे ये, शक्ति संतुलन। शक्ति संतुलन का क्या मतलब है ये समझिए। देखिए शक्ति संतुलन जो है मैं आपको पहले यहाँ पे आसानी से समझा देता हूँ। देखिए जैसे भारत देश है और बगल में क्या है हमारे यहाँ पे चाइना आपको दिखेगा, ठीक है, आपको चाइना दिख रहा है इधर की साइड। तो ये जो, और हमारे यहाँ पे पाकिस्तान भी दिख रहा है, नीचे की तरफ श्रीलंका भी दिख रहा है। तो ऐसे में क्या होता है, हर देश को पता होता है कि उसका पड़ोसी देश जो है उससे ज़्यादा ताकतवर है या उससे कमज़ोर है। तो ऐसे में क्या होता है, जैसे भारत है, भारत को पता है कि पाकिस्तान वगैरह ये सब जो है कमज़ोर है, लेकिन चाइना जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डेवलप है, ताकतवर है। तो ऐसे में भारत को क्या क्लियर हो जाएगा कि अगर भारत को खतरा हो सकता है आने वाले समय में तो किससे हो सकता है, चाइना से हो सकता है, चीन से हो सकता है, ठीक है। ऐसे में दोनों को शक्ति संतुलन बनाना ज़रूरी है। अब ऐसे मान लीजिए कि भारत के पास है 200 परमाणु हथियार, या भारत की सेना जो है वो छोटी है और चाइना की सेना मान लो बड़ी है, तो ऐसे में भारत को पता लगेगा कि भाई हमारी सेना उनसे छोटी है, कल कोई युद्ध हो जाए तो हमें, हम हो सकता है हम हार जाएं। तो ऐसे में हमें क्या करना है, अपनी सेना को मजबूत करना है, ठीक है, अपने हथियारों को बढ़ाना है और कहीं ना कहीं उससे उस लेवल तक बढ़ाना है जब हम उसके बराबर में आ जाएं। और जब चाइना को पता लग जाएगा कि भारत भी हमारे बराबर का है, तो ऐसे में क्या होगा, अब आप सोचिए जब किसी भी देश को, दुनिया के किसी भी देश को पता लग जाए कि भाई जिस देश पे हम आक्रमण करना चाह रहे हैं या आक्रमण हो रहा है वो हमारे बराबर का है, तो ऐसे में आक्रमण होगा ही नहीं, ठीक है, क्योंकि उसे पता रहेगा कि जो हानि होगी वो बहुत भयंकर हो सकती है। तो इसी को शक्ति संतुलन कहा जाता है। यानी कि हम अपने पड़ोस में देखते हैं तो हमको पता लग जाता है कुछ देश जो है छोटे हैं, कम ताकतवर हैं, कुछ देश बड़े हैं जो कि ज़्यादा ताकतवर हैं। ऐसे में हमें क्लियर पता लग जाता है कि हमें खतरा जो है वो किस देश से हो सकता है। ऐसे में हम अपनी सेना को बढ़ाकर, अपने हथियारों को बढ़ाकर उससे कहीं ना कहीं शक्ति संतुलन करने का प्रयास करते हैं, ठीक है, जो पावर है उसको बैलेंस में लाने का प्रयास करते हैं। तो इसी को शक्ति संतुलन कहा जाता है, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब आपको और दिखाता हूँ, ध्यान से देखो। कोई देश अपने अड़ोस पड़ोस में देखने पर पाता है कि कुछ मुल्क छोटे हैं और कुछ मुल्क यानी कुछ देश जो हैं वो बड़े हैं। इससे क्लियर इशारा हमें मिल जाता है कि भविष्य में हमें किस देश से ज़्यादा खतरा हो सकता है। मिसाल के लिए, एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखें तो कोई पड़ोसी देश संभव है कि वो ये ना कहे कि वो कोई हमले की तैयारी कर रहा है, लेकिन हो सकता है वो हिडन रूप से कहीं ना कहीं हमले की तैयारी कर रहा हो, और हमले का कोई हो सकता है कि कोई कारण भी ना हो और हम बिल्कुल रिलैक्स बैठे हों। जैसे चाइना 1961 में हुआ था, क्या हुआ था कि उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है, देखो 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में भारत और चीन के बीच में युद्ध हुआ था। उससे पहले यानी 1962 से पहले ही हमारे जो वल्लभ भाई पटेल थे उन्होंने नेहरू जी को समझाया था कि चाइना जो है ताकतवर देश है और हो सकता है आने वाले समय में हम पर आक्रमण कर दे, ठीक है। तो ऐसे में हमें अपनी जो सेना है उसको मजबूत रखना चाहिए और हमें सैन्य हथियार बढ़ाने चाहिए। लेकिन नेहरू जी ने उनकी बात को नहीं माना। वहाँ पे यही हुआ था कि ज़रूरी नहीं है कि कोई देश आपको बताए कि भाई हम तैयारी कर रहे हैं और हम हमला करेंगे, नहीं, हो सकता है वो छुपे तौर पे तैयारी कर रहा हो और हमला करने की तैयारी में लगा हो, अचानक से हमला कर दे। ऐसे में क्या है, हमें शक्ति संतुलन बनाए रखना चाहिए, यानी कि हमारे पास भी उतनी मजबूत सेना होनी चाहिए जिससे कि हम उस सामने वाले का मुकाबला कर सकें, ठीक है। फिर भी ये देखकर कोई देश बहुत ताकतवर है ऐसा अनुमान लगाया जा सकता है कि भविष्य में कौन हम पे हमलावर हो सकता है, किससे हमको नुकसान हो सकता है। इस वजह से सरकार जो है दूसरे देश से अपने शक्ति संतुलन को लेकर संवेदनशील रहती है। हर देश की सरकार क्या चाहती है कि उसके जो जिस देश से उसे खतरा है उस उससे उसके बराबर उसके पास हथियार होने चाहिए, ठीक है, कहीं ना कहीं उसका पावर का बैलेंस होना चाहिए उसके साथ। तो ये इसी को शक्ति संतुलन कहा जाता है। शक्ति संतुलन बनाए रखने की ये का, जो कवायद है ये ज़्यादातर अपनी सैन्य शक्ति को बढ़ाने के मामले में होती है। इसमें क्या होता है, शक्ति संतुलन बनाने के लिए ज़्यादातर अपनी सेना बढ़ाई जाती है, हथियार बढ़ाए जाते हैं, ठीक है, टेक्नोलॉजी बढ़ाई जाती है, यही होता है इसमें। और आर्थिक और और प्रौद्योगिकी यानी टेक्नोलॉजी की ताकत भी यहाँ पे महत्वपूर्ण है, क्योंकि सैन्य शक्ति का यही आधार है। मान लीजिए कोई देश है वो आर्थिक रूप से कमज़ोर है, उसके पास टेक्नोलॉजी नहीं है, तो वो हथियार कहाँ से लेके आएगा इतने, ठीक है। आर्थिक रूप से और प्रौद्योगिकी के मामले में भी उसको डेवलप होना चाहिए, हथियार सेना इस मामले में भी वो आगे होना चाहिए, तभी क्या होता है शक्ति संतुलन बन पाएगा। नेक्स्ट है आपका बाहरी सुरक्षा के उपाय। कई बार पेपर में आ जाता है। तो देखिए बाहरी सुरक्षा के उपाय क्या हो सकते हैं। बाहरी सुरक्षा में क्या मतलब खतरा किससे होता है, मैंने आपको क्या बताया था, किसी दूसरे देश से खतरा होता है जो हमारे देश से बाहर का देश हो, पड़ोसी देश हो सकता है, दूर का देश हो सकता है, ठीक है। तो बाहरी सुरक्षा के लिए हम सैन्य शक्ति को मजबूत करेंगे, यानी अपनी सेना को मजबूत करेंगे। युद्ध के लिए तैयारी रखना, यानी कि हमेशा अपने आप को इस कंडीशन में रखना कि अगर कोई हम पे हमला करे तो हम तुरंत अपनी सेना को लेकर उससे युद्ध लड़ सके, यानी तैयारी रखना। शक्ति संतुलन स्थापित करना, यानी कि हमें पता रहता है कि किस देश से हमें खतरा हो सकता है, उसके बराबर हमें अपने हथियार इकट्ठे करके रखने हैं। या फिर गठबंधन की नीति अपनाना, पहले से ही गठबंधन बना लो छोटे छोटे देशों से, बड़े बड़े देशों से, कि भाई गठबंधन में ये डील हो जाती है पहले ही कि हम सभी एक साथ हैं, अगर कोई हम पे हमला करता है तो हम एक दूसरे का सपोर्ट करेंगे, ठीक है, ये भी हो सकता है। ये तो था बाहरी सुरक्षा अभी तक जो हमने पढ़ा। अब बात करेंगे आंतरिक सुरक्षा की, ठीक है। आंतरिक सुरक्षा को समझते हैं। देखिए इसमें ऐसा माना जाता है कि हमें खतरा जो होता है वो देश की सीमा रेखा के अंदर होता है, यानी देश के किसी राज्य में हो जाए, ठीक है।
और इसमें देश की सीमा रेखा के अंदर खतरा कैसे हो सकता है? हिंसा की घटना। आपने देखा है देश में कई बार हिंसा हो जाती है, सांप्रदायिक हिंसा यानी धर्म को लेकर हिंसा हो जाती है, दो धर्मों के लोगों के बीच में हिंसा हो जाती है। अलगाववाद का मामला, ठीक है, नक्सलवाद भी एक समस्या है जो देश की आंतरिक समस्या है। जातीय हिंसा हो जाती है या राजनीतिक अस्थिरता, ये कुछ ऐसे रीजन है जिसको देश के अंदर ही खतरा रहता है। और यहाँ पे मेरा एक क्वेश्चन है आपसे, आप मुझे कमेंट में बताइए कि हमें बाहरी खतरों से ज़्यादा नुकसान होता है या फिर हमें आंतरिक खतरों से ज़्यादा नुकसान होता है? हमारे लिए ज़्यादा नुकसानदायक कौन से हैं, बाहरी या आंतरिक? ठीक है, आप मुझे कमेंट में बताइए। आगे चलते हैं। सुरक्षा के पारंपरिक तरीके जो हैं वो बताने हैं आपको, ये आपके पेपर में कई बार आ जाता है। तो देखिए, हिंसा का इस्तेमाल कम करना, न्याय युद्ध होना चाहिए। यहाँ पे न्याय युद्ध का मतलब क्या है? न्याय युद्ध का मतलब है युद्ध जो है तभी होना चाहिए जब उसके पीछे कोई उचित कारण हो। युद्ध आत्मरक्षा के लिए किया जाना चाहिए या फिर दूसरों को जनसंहार से बचाने के लिए, ठीक है। युद्ध साथ जो साधन होते हैं, जो हथियार होते हैं, उसका इस्तेमाल कम करना चाहिए, ठीक है। कम से कम हथियार से अगर काम चल जाए तो ठीक है। जो युद्धरत सेना है या जो उनके सामने जो शत्रु हैं, शत्रु हो या फिर कोई निहत्था व्यक्ति हो या फिर मान लो कोई सेना है आत्मसमर्पण कर रही है, तो ऐसे में शत्रु को मारना नहीं चाहिए। अगर वो सरेंडर कर रहा है तो नहीं मारना चाहिए, ठीक है। सेना का उतना ही प्रयोग करना चाहिए जितना आत्मरक्षा के लिए ज़रूरी हो। बल प्रयोग तभी हमें करना चाहिए जब सारे के सारे उपाय असफल हो जाए, जब लगे कि रा, लास्ट रास्ता जो है वो बल प्रयोग का बचा है तभी बल प्रयोग करना चाहिए। उससे पहले बातचीत के जरिए या अन्य कोई भी तरीका हो सकता है उसको सुलझाने का प्रयास करना चाहिए, ठीक है। निरस्त्रीकरण, इसमें क्या होता है, अस्त्र नियंत्रण की बात की जाती है, यानी आपसी विश्वास बहाली, ताकि अस्त्र जो है, हथियार जो है उस पर नियंत्रण किया जा सके, उसको कम मात्रा में रखा जा सके, ठीक है। निरस्त्रीकरण की मांग क्या होती है? इसमें यही होता है कि सभी राज्य जो हैं, चाहे उनका आकार, ताकत या प्रभाव कुछ भी हो, कुछ खास किस्म के ऐसे खतरनाक हथियार हैं जिस जिन हथियारों को रखने से वो बाज आएंगे, यानी उसको रोकेंगे। एग्जाम्पल के लिए इसके लिए ना कुछ संधियां भी की गई है, जैसे 1972 में जैविक हथियार संधि जिसको BWC कहा जाता है, ठीक है। 1992 में रासायनिक हथियार संधि जो कि केमिकल वाली जो संधि थी, तो ये हो गया। इन संधियों में ऐसे हथियार को बनाने और रखने से प्रतिबंधित कर दिया गया था, यानी जो खतरनाक हथियार हैं उसको बनाने से भी रोक लगाई गई थी और उसको रखने से भी रोक लगाई गई थी, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं अस्त्र को कंट्रोल यानी हथियारों को कंट्रोल करने के लिए कुछ संधियाँ की जाती हैं। और BWC जो संधि थी इसमें 155 से ज़्यादा देश शामिल हुए थे। CWC संधि में 181 से ज़्यादा देश शामिल हुए थे, इन्होंने हस्ताक्षर किए थे इस पर। इन दोनों संधियों पर दस्तखत करने वालों में लगभग आप ये कह लो कि लगभग सभी जो महाशक्तियाँ वगैरह थी वो शामिल थी। लेकिन महाशक्तियाँ अमेरिका और सोवियत संघ जो है सामूहिक संहार के जो अस्त्र हैं, यानी जो परमाणविक हथियार हैं, उन्होंने इसका विकल्प नहीं छोड़ा। वो छोड़ना नहीं चाह रहे, वो चाह रहे हैं कि इनके पास परमाणु हथियार रहे, जो ताकतवर हथियार हैं वो रहें। इसलिए दोनों ने अस्त्र नियंत्रण का सहारा लिया, यानी कि थोड़ा सा कंट्रोल किया, अस्त्र नियंत्रण किया, ठीक है। अगला है आपका सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा। अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, सुरक्षा की पारंपरिक धारणा, जिसमें हमारा बाहरी सुरक्षा आ जाता है और आंतरिक सुरक्षा आ जाता है, ठीक है। बाहरी को हमने डिटेल में पढ़ा, आंतरिक को डिटेल में पढ़ा। अब पढ़ेंगे हम सुरक्षा की जो अपारंपरिक धारणा है, यानी कि नॉन ट्रेडिशनल जो धारणा है उसको देखेंगे। तो सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा में केवल सैन्य खतरे को खतरा नहीं मानते, यानी इसमें अभी तक हमने क्या पढ़ा था, आपने ध्यान से देखा हो तो बाहरी सुरक्षा में हमने दूसरे देश से सेना का खतरा को मेन खतरा माना था, आंतरिक सुरक्षा में हमने देश के अंदर जो हिंसा हो जाती है, दंगे हो जाते हैं, उसको खतरा माना था। लेकिन जो अपारंपरिक धारणा है ना, इसमें केवल सैन्य खतरे को खतरा नहीं माना जाता, इसमें और भी बहुत सारे खतरे हैं जिसको खतरा माना जाता है, जैसे हिंसा हो जाए, खून खराबा हो जाए, अकाल पड़ जाए, महामारी आ जाए, कोई आपदा आ जाए, कोई global warming sorry global warming का मुद्दा हो गया, आतंकवाद का मुद्दा हो गया, ठीक है, आतंकवाद का मुद्दा हो गया, बीमारियां हो गई, तो ये सभी के सभी इसमें माने जाते हैं अपारंपरिक खतरे के रूप में देखा जाता है इनको। और एक क्वेश्चन आता है खतरे के नए स्रोत बताओ। देखो ये पेपर में आएगा तो इसमें आपको यही पॉइंट लिख देना है, आतंकवाद खतरे का नया स्रोत है, निर्धनता भी नया स्रोत है और महामारियाँ भी नया स्रोत है, ग्लोबल वार्मिंग भी आ जाएगा, प्रदूषण भी आ जाएगा, आपदा भी आ जाएगी, शरणार्थियों की समस्या, जनसंख्या वृद्धि और एड्स, बर्ड फ्लू जैसी बीमारियां जो हैं ये कहीं ना कहीं खतरे के नए स्रोत हैं। तो इतने सारे पॉइंट आपके सामने हैं, इसमें से आपको लिखकर कोई, जैसे मान लो छः नंबर का क्वेश्चन आ रहा है पेपर में, तो आपको छः पॉइंट लिख के उसको दो दो तीन तीन लाइन में एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आप्रवासी, शरणार्थी और आंतरिक रूप से विस्थापित। आप्रवासी कौन लोग होते हैं? जो लोग अपनी मर्जी से अपना देश छोड़ते हैं, ठीक है, अपनी मर्जी से, वो आप्रवासी कहलाएंगे। शरणार्थी कौन है? जो लोग मजबूरी में देश छोड़ते हैं, जैसे मान लो कोई युद्ध हो जाए, कोई आपदा आ जाए, कोई राजनीतिक संकट आ जाए, इसकी वजह से देश छोड़ते हैं, तो ये शरणार्थी होते हैं। फिर आंतरिक रूप से विस्थापित कौन होते हैं? जो लोग अपना घर बार छोड़ चुके हैं लेकिन देश की सीमा के भीतर है। जैसे मान लो कोई नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया चला जाए, कोई ईस्ट से वेस्ट की तरफ चला जाए, इंडिया के अंदर, देश की सीमा रेखा के अंदर, ठीक है, या एक राज्य से दूसरे राज्य में चला जाए, तो ये आंतरिक रूप से विस्थापित कहलाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सहयोग मूलक सुरक्षा, इसमें से क्वेश्चन आ सकता है पेपर में, इंपॉर्टेंट है। अभी तक जो हमने बात की है उसमें हमने बात की है कि विभिन्न देशों को अपनी सेना को बढ़ाना चाहिए, ठीक है, अपनी सेना को ताकतवर बनाना चाहिए, तभी शक्ति संतुलन होगा, ये सब हमने पढ़ा था। लेकिन अब हम बात करेंगे सहयोग की। देखिए कुछ मुद्दे ऐसे होते हैं जहाँ पे सेना और ताकत काम नहीं आती, यानी कुछ समस्याएं दुनिया भर में ऐसी है जहाँ पे सेना और ताकत और आर्थिक वर्चस्व भी काम नहीं आता, तो वो कौन से मुद्दे और वहाँ पे कैसे सहयोग मूलक सुरक्षा की जा सकती है उसको समझते हैं। तो देखिए आज इंसान के जीवन में अनेकों प्रकार के खतरे हैं और इन खतरों से निपटने के लिए हमें ज़रूरत है आपसी सहयोग की, ठीक है। हर जगह हर खतरे में सैन्य कार्रवाई से समस्या का हल नहीं निकाला जा सकता, यानी सेना के दम पर सभी समस्या का सॉल्यूशन नहीं किया जा सकता। आतंकवाद और मानवाधिकार की रक्षा में सैन्य शक्ति का इस्तेमाल ज़रूरी होता है, ठीक है। आतंकवाद से निपटना है तो सेना चाहिए, मानवाधिकारों की रक्षा करनी है तो सेना की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन कुछ मुद्दे ऐसे हैं जहाँ पे सेना काम नहीं आती, जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, गरीबी मिटाना, तो यहाँ पे सेना कैसे गरीबी मिटाएगी, ठीक है। तेल, धातु, आप्रवासी, शरणार्थी, महामारी, इन समस्याओं का हल जो है वो सैन्य शक्ति से नहीं हो सकता। तो इन समस्याओं का हल कैसे हो सकता है? सहयोग से। अगर सभी देश एक दूसरे का सहयोग करें तो इन समस्याओं का हल किया जा सकता है। इसी को सहयोग मूलक सुरक्षा कहा जाता है, ठीक है। क्लियर हो गया होगा। और थोड़ा सा समझते हैं। अधिकांश मामलों में क्या होता है, सैन्य बल का प्रयोग से मामला बिगड़ जाता है। ऐसे में ज़्यादा प्रभावी यही होता है कि अंतर्राष्ट्रीय सहयोग से रणनीति तैयार किया जाए, यानी कि इंटरनेशनल लेवल पे सहयोग के जरिए एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाई जाए, ठीक है। और सहयोग जो होता है वो दो पक्षीय हो सकता है, यानी दो देशों के बीच में, महादेशीय हो सकता है, यानी कई सारे देशों के बीच में, क्षेत्रीय भी हो सकता है और वैश्विक स्तर का भी हो सकता है। तो सहयोग जो है वो कैसा भी हो सकता है और ये इस बात पे भी निर्भर करेगा कि खतरे की प्रकृति कैसे है। मान लो दुनिया के सामने कोई खतरा आ जाता है तो ऐसे में सारे खतरे से निपटने के लिए ज़रूरी थोड़ी है कि सेना ही काम आएगी। मान लो दुनिया भर में मंदी आ जाती है, ठीक है, बहुत बड़ी मंदी आ जाती है जिससे लोग गरीब हो जाते हैं, लोगों को नुकसान होता है, तो ऐसे में सैन्य बल काम नहीं आएगा। ऐसे में क्या काम आएगा? सभी देशों को आपस में मिलना, एक दूसरे का सहयोग करना, एक अच्छी रणनीति तैयार करना, ठीक है, यही चीज़ें तो काम आएगी। इसी को हम सहयोग मूलक सुरक्षा कहते हैं, ठीक है। सहयोग मूलक सुरक्षा काम करती है इसमें। इसके अलावा कुछ संगठन और कुछ लोग भी हैं जो कि दुनिया भर के लिए काम करते हैं, जैसे यूएनओ हो गया, पूरी दुनिया के सहयोग के लिए काम कर रहे हैं, डब्ल्यू एच हो गया, डब्ल्यू वर्ल्ड बैंक हो गया, I am F हो गया, यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, एनजीओज हो गए, जो हमारी जो, जो एनजीओ होती है, संस्थाएं होती है, ठीक है, ये सभी भी सहयोग करती हैं। फिर नेल्सन मंडेला हो गए, मदर टेरेसा हो गए, इन्होंने भी क्या करा है, दुनिया के भले के लिए अपना सहयोग किया है। सहयोग मूलक सुरक्षा में अंतिम उपाय के रूप में बल प्रयोग किया जा सकता है। देखिए इसमें भी बल प्रयोग की अनुमति दे रखी है, लेकिन कब? जब अंतिम उपाय, यानी कि जब सारे तरीके फेल हो जाएंगे तो अंत में बल प्रयोग किया जा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी, यानी कि जिसमें बात मेनली यूएनओ जैसे संगठन की होती है, उन सरकारों से निपटने के लिए बल प्रयोग की अनुमति दे सकती है जो अपनी ही जनता को मार रही है। ये अच्छा एग्जाम्पल है। मान लीजिए कोई देश है, उस देश की सरकार अपनी जनता को मारने लगे, उनको काटने लगे, उन, ठीक है, मानवाधिकारों का हनन करने लगे। ऐसे में जो यूएनओ है, जिसको हम अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी कह सकते हैं, यूएनओ फैसला कर सकता है कि इस देश, इस सरकार पे हमला किया जाए या किसी भी तरीके से उन देश के लोगों की रक्षा की जा सके, ठीक है।
तो ये तो था सहयोग मूलक सुरक्षा। एक क्वेश्चन आपके पेपर में जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है इस चैप्टर से, अगर कोई पूछा जाता है क्वेश्चन तो सब यही पूछा जाता है ज़्यादातर। भारत की सुरक्षा की रणनीतियाँ बताओ। तो भारत की सुरक्षा की चार रणनीतियाँ हैं, क्या क्या हो सकती हैं? देखिए आप ये सोचिए कि आप देश के प्राइम मिनिस्टर बना दिए जाते हैं, मान लीजिए आपको प्राइम मिनिस्टर बना दिया, अब आपको देश की सुरक्षा करनी है तो आप कौन सी चार स्ट्रेटेजी अपना सकते हो? अब आप सोचो, सबसे पहले क्या करेंगे, हम अपनी सैन्य क्षमता को मजबूत करेंगे, यानी सेना को मजबूत करेंगे, हथियार करेंगे, ठीक है, हथियार लेकर आएंगे, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। ये सेकंड नंबर पे क्या करेंगे, जो अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जैसे यूएनओ हो गया या कोई अदर संस्था हो गई, उसको मजबूत करेंगे। फिर थर्ड पे क्या करेंगे, देश की अंदरूनी समस्या से निपटना। आपको पता है देखो देश में अंदरूनी, जो देश अंदरूनी समस्या से में ही उलझा रहता है ना, वो ना तो अच्छे से विकास कर पाता है और ना उसकी कोई अच्छी विदेश नीति बन पाती है। तो ऐसे में देश की जो अंदरूनी समस्या है उससे भी निपटना जरूरी है। फिर सामाजिक और आर्थिक विकास करेंगे, ये भी हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका लास्ट पॉइंट हो जाएगा। तो यहाँ पे अपना चैप्टर खत्म हो जाता है। ज़्यादा बड़ा चैप्टर नहीं है और ज़्यादा क्वेश्चन बनते नहीं है, दो या तीन क्वेश्चन मुश्किल से बनते हैं और वही हर साल पेपर में रिपीट होते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।